दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेतरीन प्लान के जैसा कि आप इसक्रीन पर देखा होगा हमारा प्लान और थमनेल भी देखा होगा इसका साइज है 30 x 25 फ्रंट की बात करें मतलब चोड़ाई की बात करें तो 30 फिट है और लंबाई की बात करें तो यहां पर 25 पूरा घर दोस्तों प्लर पर बना हुए है इसी को आज हम डिसकस करेंगे फ्रंट की बात करें तो लो बजट हाउस क्रेड की है फ्रंट के ऐलिवेशन भी मैंने अगर आप गाउं शेहत में बिलॉंग करते हैं गाउं में भी घर बनवाते हैं सहर में तो लो बजट में यह घर आपका बनके रीडी हो जाएगा इसी मॉडल का जम डिसकस करने वाले हैं बारी बारी से इसका मैंने ग्राउंड फ्लोर ही बनाया है लेकिन बहुत ही बेतरीन लुक और यहां पर इलिवेशन दिया है तो इसको मैं आपको बताने वाला हूँ तो बनने इस उडम लगाता लिडियो मिलते रहते हैं जैसे कि मैने एक वेडियो डाला था हर मेशा लगातार वीडियो डालता रहता हूँ जो आपार बहुत ही बेनिफिट्स होते हैं और साच-सार दोस्तों मैन एक पेड़ सर्वीस है अगर आप हम यह पाइड सर्विस के category मैं तो सब्सक्रिजां न पेमेंट ना करें क्योंकि online fraud भी बहुत होते हैं आप लोग नंबर कमेंट करते हैं तो दूसरे लोग भी मापर नंबर कमेंट करते हैं आप उन्हें फोन करें खोश अक्ताब से पैसा वो ले लें तो जब तक आपकी हमसे बात ना हो तब तक आप पेमेंट किसी विव्यक्ति क को ना करें तो जो अब बात करने वाले हैं 20 30 क्रॉस 25 का ये पुरा प्लान तो इसे जूम करके आपको दिखा देता हूं इसका रियलिस्टिक विव आपको देखने को मिल जाए तो ये इसका दोस्तों विंडो का रियलिस्टिक विव है ये डिजाइनिंग परपस है जो ग्रीन कलर को देख रहे हैं ये में डूर है यहां से इंटी करेंगे रियलिंग की बात करें रियलिंग की जो फ्रेंड में बात करे तो फ्रेंड में ये दो विंडो और ये स्टैलिस्ट बना हुआ है ये सीड़िया है जहां से आप चड़ेंगे में डूर से अब हम बात करते हैं कि ग्राउंड फूर की दूर जैसे आप इंट्री करते हैं सबस्पहला पार्किंग के लिए बारंदा आपको छोटा सा मिल जाता ये आपका बारंदा एरिया है इसका एक बड़ा सा मास्टर बैड डूम आपको साइड में मिलता है और इस साइड में आपको एक गेश्ट रूम मिल जाता है और दोनों रूम में आपके इंट्री के अगर मात करें बारंदे सी दोनों में इंट्री यहां से भी गेट दिया ह यहां से भी गेट दिया है, दोनों रूम के ventilation के लिए, आपको front में मैंने एक window दे रखा है, अब मैं इंडोर से entry करते हैं, यह ventilation के लिए मैंने आप window दिया है, मैं इंडोर से entry करते हैं, अब आजाते हैं, अपने hall में आप, hall से ही आपकी शीडियां गई हैं, जो कि आप उपर लेकर जाएंगे और पीछे दोस्तों मैंने सिर्फ बड़ा से एक kitchen मनाया है और एक बड़ा से latent bath का mind बनाया है, इसका region यह है, जब भी आप इसके उपर बनाएंगे तो यह आप एक room भी यहां पर create कर सकते हैं, जैसे आपको उपर kitchen नहीं बनाना तो यह यहां से आप पूरा जोड़ देंगे तो उपर आपका एक bedroom बन जाएगा और यहां पर आपका सीडियों के नीचे latent bath बन जाएगा, तो आपके दो room और separate निकाल आएंगे इसलिए मैंने यहां पर ground floor पर बड़े से kitchen और late बना दिये इसमें आपको उपर problem ना हो तो इसलिए मैंने आप दो bedroom, kitchen, late bath और steers बनाए हैं, front की बात करें बारंदा भी आपको मिला है, parking के space भी मिला है, और शाथ ही साथ आपका बेतरीन सा look भी देखने को मिलता है तो यह तो ground floor की बात हो गई 30 cross 25 में यह दोस्तों pillars है, आप देख रहे हैं सारे corner पर pillar वगएरा है, इसका 2D model भी हमारे पास है, लेकर अगर आप हमें comment करेंगे, आप हमें paid service का स्वाल करते हैं, तो हम 2D और 3D both provide करवाते हैं, अब हम बात करते हैं, लाइस लोड पर तो लाइस लोड पर कुछ भी नहीं, चारो तरप से boundary है, front से एक stylish railing, जिससे आपके घर को एक और भी बेतरीन सा look और new look देखने को मिलता है तो यही पूरा model था, 30 cross 25 में हमारे एक subscriber थे उनके कहने पर मौल को डिजाइन किया है, वो लगाता है हमें कमेंट कर रहे हैं 20, 30 cross 20 का हमें मौडल चाहिए, 25 का मौडल चाहिए तो उनके कहने पर मौडल को डिजाइन किया, तो 30, 25 में मौडल जैसा भी लगा हमें जरूर बताएं, 3 side closed है, और अगर आपकी कोई requirement है तो आपके कमेंट करके बता सकते हैं या आप हमरी paid service का इस्तमाल जरूर कर सकते हैं, तो इस video को ज़्यादा ज़्यादा share करें, like करें और शायशा चैनल को subscribe नहीं किया, इसमाल और उस plan को तो जरूर कर लें, thanks for watching